मूवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन गैरेक्टर इसका नाम है नेट यह हमसे इंट्रोडियूस होता है एक्षुल में वो एक ट्रमपेट प्लेयर है जब वो यंग था बहुत ही फेमस हुआ करता था और उसकी हालत अब बहुत खराब है इसके बाद स्ट्रीट में एक आदम के कोई और दुश्मन थे नेट की जान बच जाती है वो आदमी डेट बोड़ी के पास आया उससे कुछ लिया और यहाँ से चले गए नेट टाउन से बहुत ही दूर था तो उससे वैसे ही चलते चलते जाना पड़ता है फिर उसकी नजर एक सरकस पर पड़ी यहाँ पर एक इंटरस्टेड हो गया उससे पास से देखना चाता था बहरा कर उसके ट्रेलर तक वो पहुच जाता है लिली गुस्से में उससे कहती है तो उन्हें पैसे पेक किये थे और शो खतम हो चुगा है अगर फिर साय तो मेरे आदमी तुम्हें बहुत मारेंगे नेट कहता है कि प अपना नसीब बहुत अच्छा लगा कि एक घंडे पहले हो मरने वाला था और अब एक एंजल के साथ है वो उसे पुछता है क्या कभी तुम अमेरिका गई हो एक्चुल मैं मैक्सिगो में है वो गहती कि मैं जाना चाहती हूँ लिली की इंगलिश बहुत ही अच्छी थी ज अब तुम्हें यहां से चले जाना चाहिए नेट जाते जाते कहता है अगर तुम्हें यहां से भागने में किसी हेल्प की जरूरत हो तुम तुम्हें कर सकता हो लिली इसके लिए मना कर देती है जब वो बाहर आया तो खेड़की से लिली की विंग्स देखता है वो अब अ बहुत ही फेमस टंकेट प्लेयर था और उसके गाने वो अभी भी सुनती है बाहर आने के बाद कुछ लोग नेट को घेर ले दे यह लिली का बॉस था वो उससे कहता है तुम लीली को मुझसे क्यों चुराना चाहते हो मैं उसे तुम्हारे जैसे लोगों से ही बचाता आ रहा हूँ वो एई जगा पर डेस्विन में पड़ी हुई थी मैंने उसे लाइफ दी है वो नेट पर बहुत गुस्ता हो गया उसे मारने वाला था तब लीली गाड़ी लेकर टेंड में घुसा देती है जल्दी से उसने नेट को बचा लिया यह दोनों दूरा कर गास्टेशन प को कौल लगाता है अभी अभी उस पर जो हमला हुआ था एक गैंक्स्टर ने करवा हुआ था इसके पीछे का रिजन यह है कि वो इसके वाइफ के साथ इंटिमेट हुआ है अब नेट अपने फ्रेंड को गहता है कि उस गैंक्स्टर के साथ मेरे इक मेंटिंग फिक्स करो उ उससे देखता है रहे गया उसके पास आता है वो कहती है इस विंग्स के लिए मैं जरा बड़ी हूँ अगर राइट विंग हो तो लोटी फार फ्लोट कर सकती है नेट एक्साइट हो कर उसके पिक्चर लेता है गाड़ी में लीली नेट से पूछती है कि हुआ क्या था लीली को बहुत ही साइड लगा नेट भी कहता है तुम इतनी ब्यूटिफुल हो तुमारे भी बहुत सारे लवर सोंगे इसके बाद यह दोनों एक मोटेल में आके लीली यहाँ की बैलकनी से ओशन को स्मेल कर सकती थी उसने अब तक सी देखा नहीं नेट कहता है सी बहुत ह भूलाता है एक दिन में तुमें लेकर जाओंगा लीली के विंग हर्ट कर रहे थे उसने अपना जैकेट निकाल लिया अपने विंग्स ओपन करती है नेट अवे भी बहुत ही सप्राइस था वो कहता है कि कभी भी ओल्ड नहीं हो सकता वो हमेशा विंग्स को देखकर सप्र भी कहता है जब सुबह होई तो वहां से गायब हो गई थी नेट उटने के बाद उससे कहीं भी ढोन नहीं पाता बहुत दिस्टरब हो गया बहर आया तो एक आदमी न उसे कहा क्यों तुम्हारा ट्रक लेकर चली गई जाने से पहले उसने कॉल भी लगया था नेट फोन को निकालने के लिए आये हुई थी नेट ने जाकर इसे रोग लिया वो लिली को समझाता है तुम अमेजिंग हो डॉक्टर कहते हैं कि नॉर्मल नहीं नेट कहता है नॉर्मल होने से क्या प्राइज मिल जाता है यह जैसी है वो बहुत भी ब्यूटिफुल है लिली को भी फ फिर से अपने friend को call लगा था उसकी friend पुछती है तुम्हारे बास ऐसा क्या है जो गैंस्टर के साथ तुम डील करने वाले हो नेट लिली के बारे में उसे बताता है उसकी friend ने कहा कि वो लिली को बरबाद कर देगा नेट कहता है मैं ऐसा कुछ भी होने नहीं दूँगा मैं कि फ्रेंड ने पोचा कि लिली में ऐसा क्या है जो उसमें सब लोग इंटरस्टेड होंगे इसके बाद डारेक्ली गैंग्स्टर को उसने फोटोज विगरा दिखाई वो रियालिटी में तो इस पर बिलिव नहीं करता पर कोई भी चांस भी लेना नहीं चाहता क्योंकि बहु नहीं किया तो लिली हमेशा के लिए कायब हो जाएगी गैंग्स्टर नेट को मारना चाता था पर उसके जान के बदले में वो लिली को दे देता है लिली जो भी अर्निंग करेगी इसके थोड़े से पर से नेट हमेशा लेता रहेगा गैंग्स्टर ने का यह सब तो ठीक है पर reality में मुझे उसे देखना पड़ेगा ये फिर एक concert की जगा meeting fix करते है अगली दिन एक remote सी जगा पर आकर Lily और Nate ये दोना hangout कर रहे थे Lily पूछती है तुम तो बहुत ही famous थे तो अब हुआ क्या वो कहता है तो मुझे बूरी आदत पढ़ गए drugs वेगिरा इस वज़े सो बरबाद हो गया था gangster concert पर पहुचा उसके पास एक लड़की आये और बाइनाकुलर देखकर चली गए एक open concert था तो दूर से वो Lily को और Nate को देख सकता है Nate कोई भी चीज रिस्क नहीं करना चाता वो Lily के wings को देखना चाता था तो Lily ने भी open कर दिये gangster भी देखकर surprise हो जाता है उसने अपने आदमी को गा जा और Nate को मार डालो उस लड़की को मेरे पास लेकर आओ Nate और Lily दूर थे तो जल्दी से वहाँ से चले जाते है तब gangster के पास कोई भी option नहीं उसे Nate के साथ deal करने ही पड़ेगी उसे बेचना जाता था हैपी ने कहा कि तुम बहुत यूनिक हो सबसे ब्यूटिफुल मैं तुमें केज में नहीं रख सकता उसे अपने ले पाना जाता है वो गहता है तुम्हारा ओडियंस सिर्फ मैं ही रहूँगा वो लिली से गहता है कि मैं चाहता हूँ तुम अपनी मर्जी से मेरे साथ चलो लिली भी इसके लिए मान गई हैपी नेट को मारने वाला था पर लिली कहती है तुम दोनों की डील थी वोही डील हम कंटिन्यू करेंगे लिली उसके साथ गई सिर्फ नेट को बचाने के लिए नेट बहुती डिस्टरब था नेट उससे कहता है मैं उसे वापस लाना चाहता हूँ उसकी फ्रेंड इसके लिए उसे हेल्प करती है उन्होंने एक ट्रक लिया और एक यांक्स्टर के बास गया वो ब्रिटेंड करती है यांक्स्टर ने कुछ घर पर मंगवाय हुआ था काड़ी से उतर कर नेट लिली के पास पहुँच गया लिली हैपी के साथ मूवी देख रही थी नेट कहता है मेरे साथ चलो तुमसे बहुत प्यार करता हूँ हैपी भी मज़ा करता है जाओ जाओ लेकर जाओ और उसके बहुत जारे लोग पीछे थे वो नेट को बाहर निकाल देते लिली हैपी को फिर से गया दिये जब तक मैं तुमारे साथ हूँ उसको कुछ भी होना नहीं चाहिए नेट को रात में लिली के ही सपने आते है वो बहुत रोता है उसे पैसों की जरूरत थी तो एक जगा पर ट्रंकेट बजाने का उसे कॉंट्रेक्ट मिला उसकी कुछ एडवांस पैसे उसने पहले ही ले लिये अगली दिन हैपी लिली को एक बहुत ही बड़े पार्टी में लेकर जा रहा है वो लिली से रहता है मुझे जो ये नाम दिया गया है हैपी इस नाम को लेकर वो अपने फादर पर बहुत ही ज़्यादा अफसेट था उसकी लाइफ में बच्पन से लेकर आज तक कोई भी हैपीनेस नहीं था पर अब उसे सही लगता है वो लिली के साथ है तो बहुत ही हैपी है अब उसे नाम सूट करता है उसने लिली को एक ब्यूटिफुल से डायमंड कर नेकलिस दिया ये दोनों पार्टी में आए इस पार्टी को देखकर लिली सप्राइस थी इसी पार्टी में नेट ट्रमपेट बजा रहा था हैपे की इंटर्व लेने के लिए कुछ लोग थे तो जब वो बीजी हुआ तो नेट और लिली फिर से एक दूसरे के सामने आते है लिली उसे कुछ भी बात नहीं करती हैपे उसे लेकर चला जाता है वो फिर आज रात पार में बहुत जादा ट्रंक हो गया एक लड़की सो बात कर रहा था वो उसे डारेक्ली घर पर लेकर आती है उसकी बॉड़ी पर भी एंजल की टैटूस है नेट उसे इंटिमेट होने के लिए मना कर रहा था इस लड़की के हाद में कोकेन भी है वो उसे जबरदसी दे देती है एक्चल में जिस आदमी से नेट लिली को चुरा कर लेकर आया था यह सब उसे आदमी का प्लैन था वो उसे ओवरडोस कर कर मार डाना चाता है उसे लगा तो था कि वो मर जाएगा अगर नेट वैसा ही रहता तो मर जाता तो उसे हेल्प करने के लिए उसकी फ्रेन आगे वो उसकी जान बचा लेती है इसके बाद लीली का पता निकाल कर वो हैपी के घर में गुस गया वो लीली सहेता है कि मेरी ही वज़े से तुम अभी आ हो वो उसे फिर से घर लेकर जाना चाता था हैपी ने सब देखा और उसे मार डालता है उसे लीली बन शक हो गया उसे लगा कि लीली भी उसके साथ भाग जाने वाली तो गुष्थे में लीली को बहुत मारता है वने क्लब में लिली को बॉक्स में रखकर उसको सब लोग को दिखाता है यह मेरा एक सीमिन देखते हैं कि नेट के पास उसका फ्रेंड आया हुआ था वो पुलीस हैपी की ख्लब पर आज जाने वाले है उसकी एंजल पकड़ी जाएगी यहां नेट को पता चला कि हैपी लिली के साथ क्या कर रहा है वो गुस्सा हो गया अपनी फ्रेंड की मदद से उस क्लब में पहुच जाता है वो लिली के पास आया उसे इस तरीके से केज में देखकर उसकी आग में आशु आ गए लि लिए उसने लिली को फ्री कर दिया भागते भागते यह टेरेस तक पहुच जाते है इनके पास अब कोई भी वे नहीं था नेट लिली से कहता है अब तुम्हें उड़ना पड़ेगा वो बहुत ही डर गए थी कहती है मैंने कभी भी किया नहीं है वो कर नहीं सकती नेट कहत है वींड पाउरफुल है हमारे पास हाइट है तुम्हें कर सकती हो टेरेस का दर्वाजा तोड़कर हैपी की आदमी पहुच चुके थे नेट लिली को किस करता है उसने जम मारती है लिली भी उसे बचाने के लिए जम मारती है उसे पकड़ती है और अब वो फ्लाइ कर रही में डेजर में लेकर गया है यह दोनों जब उट रहे थे तो नेट ने फिर से उसी स्पोर्ट को देखा वहाँ पर उसकी लाश पड़ी हुई थी इसका मतलब है उसकी मूवी के फर्स में डेथ हो चुकी है जो भी हो रहा था यह उसका गोश्ट था अगर इस मूवी में हम नेट का कैरेक्टर देखे तो एक डीमन की तरह ही है लिली एक एंजल है एंजल और डीमन की लो स्टोरी बहुत ही फेमस माइथोलोजी है और यही इस मूवी के वर्ल्ड में इन्होंने क्रेट की है अब यह दोनों हमेशा एक साथ रहेंगे इसे के साथ आज का वीडियों हम हम करते हैं हम फिर समय लेंगे और एक निम्हों के साथ तब तक बिले थैंक यू